अमस्कार मैं हूँ आपके साथ नुश्कार राय और आप देख रहे हैं UFT Life TV फतेहपुर जनपत के किशनपुर कस्वे में पूर्वो में मुख्या रहे समाजवादी की विचार धारा रखने वाले समाजवादी पार्टी मुख्या रहे मुलायम सिह यादव को पार्टी कारे करताओं ने शोक सभाय उचत कर श्रधानजली अर्पित की बता दें कि पिछले एक अक्टूबर को मुलायम सिह यादव का निधन हो गया था और उनके निधन की खबरसन पूरे प्रदीश में शोक की लहर दोर गई थी इनके निधन की बाद से लगाता पार्टी कारे करताओं दौानाओं ने श्रधानजली दी जा रही है उसी केट जलते किशनपुर कस्बे में भी समाजवादी पार्टी के नगए अध्यक्ष अखिलेश अगरवाल के नेतरत्व में कारे करताओं ने शोक सभा आयोज़ित करशर धानजली दी इस दोरान सुशील सोनी, श्याम अगरवाल, सोनो अगरवाल, अवीडल अगरवाल, कल्लू यादो समेथ तमाम कारे करता मौजूद रहे आंति भोज का जो आयोजन सहभाई में और पूरे देश में हो रहा है, उसका हम लोग किसंतुन नगर कमेटी के लिए इस आंति भोज के उप्रच्च में एक सभाजरी सभा रखी गई है क्योंकि आज हमारे अगरत, हमारे गुरू और इस समाजवाद को सरवोच त्रेहनी पे ले जाने वाले आदरणी नेता जी मुलाहिम सिंग यादो जी का एक अक्टूबर 2022 को निधन हो गया नेता जी पहली बार सन 1907 में प्रजातांति स्वोश्रिस्ट पार्टी से बिलायक चुने गए ऐसे तो ये प्रेसे में अध्यापक भी से 1922 में ये जैन इंदर कालिज में अध्यापक का कर चालू किया और दीने से के डाक्तार नाम अनुवन नुईया जी के सामित दिमें आए और 1907 में ये पहली बार बिरायक बने 1907 में ये सहकारता मंत्री बने और 1989 में ये पहली बार इस दूबे के मुख मंत्री बने 1913 में सभाबस्पक के सरकार में फिर से तुमारा मुख मंत्री बने और 1907 में ये 22 में अच्छा मंत्री बने और आग्यों ताबूत है आज सते ज़वानों के घर लोइन आ रहा है ये आवको किसी की देन नहीं जो आज ताबूत हमारे स्टेना की जवानों के घर में आ रहे हैं इसके पहले यह ताबूत की ब्रस्ता नहीं थी और इसके बाद संदोजातीर में इसकूमें के तीक्री वारुकमंद्री बने और कन्यधन विद्यधन और कमान भी चुबी कर और बाइट आजी हमारे